रजत की माँ पहुंची ईशा से माफी मांगने, Savi Ne Ki बड़ी गलती। स्टार प्लस का शो Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin के आने वाले एपिसोड में हम सभी देखेंगे। इंटरव्यू से पहले रजत अपनी माँ को फोन करता और कहता है कि मैंने Savi के फियांसे से बात कर ली है, वो ये सगाई नहीं तोड़ेगा, वो Savi के साथ सगाई करने को तैयार है। साथ ही रजत कहता है कि अभी सब कुछ ठीक नहीं हुआ है, आप Savi के घर जाकर उनके घर वालों से हम सब की तरफ से माफी मांग लीजिए। वैसे तो रजत की माँ जाना नहीं चाहती थी, लेकिन वो चाहती है कि दोनों परिवार के बीच में सारी चीजें ठीक हो जाए, तो वो हिचकिचाते हुए पहुंच जाती है Savi के घर में। वहीं दूसरी तरफ आशका का बॉयफ्रेंड Savi को किसी रिपोर्टर के जरिए फोन करके बुलाता है और उसी टाइम पर रजत से पेरेंटिंग से जुड़े सवाल पूछे जाते हैं। रजत सवालों का जवाब देता है और रजत के झूठ को सुनकर Savi का गुस्सा फूट पड़ता है। Savi सामने आती है और कैमरा के सामने Savi रजत की इंसल्ट करती है। Savi कहती है कि रजत एक अच्छा बाप नहीं है। अब क्योंकि ये इंटरव्यू लाइव टेलीकास्ट हो रहा है तो रजत के किसी भी एक्शन का रजत पर बहुत उल्टा असर होने वाला है। रजत धीरे से Savi से कहता है कि वो अब लिमिट क्रॉस कर रही है, लेकिन Savi रजत की बातें नहीं सुनती है। Savi रजत को उल्टी सीधी बातें सुनाकर चली जाती है। वहीं इस इंटरव्यू की वजह से धीरे धीरे रजत के बहुत सारे डील कैंसिल हो रहे हैं। रजत की माँ ईशा के घर में इस इंटरव्यू को देखती है। वो फूट फूट कर रोती है और पूछती है कि आखिर इन सब में मेरे बेटे की गलती क्या है। रजत जैसा है, क्या Savi ने कभी भी ये जानने की कोशिश की कि रजत ऐसा क्यों है? रजत सब ठीक करना चाहता था, मैं यहाँ माफी मांगने आई ताकि हमारे परिवार के बीच में सब कुछ ठीक हो जाए, लेकिन Savi ने आज बहुत गलत किया। वेल, यहाँ पर ईशा भी शांत है। शायद ईशा को भी लग रहा है कि Savi को वो सब नहीं करना चाहिए जो उसने किया। आपको क्या कुछ कहना है इस पूरी अपडेट को लेकर? आप अपना ओपिनियन हमें कमेंट के जरिए ज़रूर बताइए और साथ ही टेलीविज़न से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को।